अपने चैनल द एग्जाम टाइम्स आपका स्वागत है। दोस्तों RRB JE zero three दो हज़ार अठारह वेटिंग कैंडिडेट वालों के लिए बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। दोस्तों, ये अपडेट आपका RRB allahabad से निकल कर आ रही है। यहाँ पर आपका Replacement Pannel 3 जारी, जारी कर दिया गया है। इससे पहले आपका Replacement Pannel 1 2 जारी किया जा चुका है। यहाँ पर आपका Replacement Pannel 3 जारी किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने कैंडिडेट का किस किस कैटेगरी में आपका आया है, तो इसको हम देखेंगे। और अभी तक कितने स्टूडेंट का टोटल जो अभी तक आपका पैनल रिलीज किया गया वेटिंग कैंडिडेट का कितने स्टूडेंट का किया गया है, ये भी हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। चलिए हम यहाँ पर देखते हैं। एग्जाम टाइम्स को ऑफिशियल Youtube Channel सब्सक्राइब नहीं किया है, इस चैनल पर नए हैं रिगार्डिंग सभी प्रकार के अपडेट यहाँ पर देखने के लिए मिलता रहता है। एवं दोस्तों ये द एग्जाम टाइम्स का ऑफिशियल Telegram चैनल है, यहाँ पर भी आपको कोई भी अपडेट आता है तो यहाँ पर अपडेट कर दिया जाता है। 633 स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, तो यदि आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो आपको इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइएगा, वहां पर इसका लिंक को पिन कर दिया गया है, डायरेक्ट लिंक को आप वहां से तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि ये आपका Replacement Pannel 3 जारी किया गया है, जो कि आपका JE DMS CMA under CA number zero three दो हज़ार अठारह का यहाँ पर पैनल जारी किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि पोस्ट कोड 2 की बात करते हैं, जो कि एनसीआर में आपका जूनियर इंजीनियर, जो कि आपका कैटेगरी नंबर 2, जो कि आपको डिजाइन ड्राइंग एंड एस्टिमेशन, इससे आपका टोटल 8 कैंडिडेट को यहाँ पर इम्पैनल कर लिया गया है। यहाँ पर आपको सीरियल नंबर देखने के लिए मिलेगा कितने स्टूडेंट को इस कैटेगरी से लिया गया है, सो आपको यहाँ पर सीरियल नंबर में दिखेगा। और यहाँ पर आपका रोल नंबर, कम्युनिटी, आप किस कम्युनिटी से यहाँ पर बिलोंग्स करते हैं, आपका मेरिट इंडेक्स दिखेगा, ओवरऑल रैंक यहाँ पर दिया गया है, और बुक अगेंस्ट आपका कैटेगरी है उसके अगेंस्ट किस कैटेगरी में आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया गया उसी कैटेगरी में दिया गया है, या उससे के अलावा आपको किस कैटेगरी में यहाँ पर बुक किया गया है आप देखने के लिए मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैटेगरी नंबर 3 एनसीआर, जो कि आपको पीवीए वाले स्टूडेंट का है, यहाँ पर आपका टोटल 15 कैंडिडेट का इसमें पैनल के पोस्ट कोड 12 एनसीआर, जो कि आपका वर्क्स वाले कैंडिडेट का है, इसमें आपका टोटल 10 कैंडिडेट का इसमें पैनल किया गया है। वहीं पे आपका कैटेगरी नंबर 15 एनसीआर आपका कैरेज एंड वैगन, इससे आपका टोटल 6 कैंडिडेट को लिया गया है। यहाँ पर पोस्ट कोड 44 एनसीआर की बात करते हैं तो इससे आपका 5 कैंडिडेट को लिया गया है, जो कि आपका इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट का है, और यहाँ पर जनरल सर्विसेज का है। यहाँ पर अगर हम पोस्ट कोड 53 जो कि इलेक्ट्रिकल एंड टीआरडी का है, जिसका एक कैंडिडेट को इम्पैनल कर लिया गया है और वो आपका ओबीसी कैंडिडेट हैं। और यहाँ पर आपका 54 एनसीआर आपका जो कि इलेक्ट्रिकल टीआरएस में आता है, इससे आपका 4 कैंडिडेट को यहाँ पर इम्पेनल किया गया है। और यहाँ पर आपका 63 एनसीआर जो कि एसएनटी सिग्नल वाले स्टूडेंट का यहाँ पर एक कैंडिडेट को इसमें लिया गया है। और 64 एनसीआर टेलीकम्युनिकेशन एसएनटी से आपका एक कैंडिडेट को लिया गया है। तो इस तरह से आपका टोटल 51 कैंडिडेट को आज RRB allahabad की तरफ से लिया गया है। आपका ये जो allahabad का निकला हुआ है जूनियर इंजीनियर का, ये पहला पैनल निकला हुआ है जूनियर इंजीनियर छात्रों के लिए। अभी तक हम बात करते हैं कि कितने स्टूडेंट का पैनल किया गया इससे पहले के आरआरबी और इसको मिलाकर, तो यहाँ पर टोटल जो स्टूडेंट को इम्पैनल किया गया है वो दस सौ उनचास स्टूडेंट का अभी तक इम्पैनल कर लिया गया है। और अभी यहाँ पर जो डिमांड गया था अड़तीस सौ उनतीस स्टूडेंट का, उसके अकॉर्डिंग आपका तेईस सौ अस्सी स्टूडेंट का भी यहाँ पर आना बाकी है। तो जैसे यहाँ पर भी इन सभी छात्रों का यहाँ पे Division Allotment होगा तो वो भी आपको the exam times को ऑफिशियल Youtube Channel के माध्यम से आपको अपडेट कर दिया जाएगा। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एवं अपने ग्रुप वगैरह में शेयर कर दीजिएगा। जब भी Division Allotment होगा तो आपको यहाँ पर अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा एवं Telegram चैनल के माध्यम से भी आपको अपडेट कर दिया जाएगा। और यहाँ पर आपको बोला गया है कि ये अंडरटेकिंग भी आपको देना होगा, जो आपको रीमेडिकल होता है, सूटेबिलिटी आपका चेक किया जाएगा रीमेडिकल के रिगार्डिंग आपका जो पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग, तो ये आपको अंडरटेकिंग यहाँ पर बोल दिया गया है। जैसा कि आपका रांची वाले में वहाँ पर भेजा गया था उसमें ऐसा कुछ भी अंडरटेकिंग के बारे में नहीं बोला गया था, बहुत ही शॉर्ट वहाँ पर इन्फॉर्मेशन दिया गया था। तो मे बी वहाँ पर चांस है लेगा नहीं लेगा, तो वो तो जब आएगा लेटर उसके बाद ही पता चलेगा कि उसमें लिया जाएगा कि नहीं लिया जाएगा। यहाँ पर आपको लेकिन ये बता दिया गया है कि ये अंडरटेकिंग देना होगा, यानी कि यहाँ पर आपको मेडिकल करवाया जाएगा। इसके बाद आपको नीचे में कुछ सम इन्फॉर्मेशन और भी दिए गए हैं, जैसे कि आपका यहाँ पर ये है लिस्ट, ये प्रोविजनल लिस्ट है है, इसका मतलब ये नहीं कि आपका अपॉइंटमेंट मिल ही जाएगा। इसके बेसिस पे आपका अभी जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव फॉर्मेलिटीज होता है, जैसे कि आपके डॉक्यूमेंट्स को चेक किया जाएगा, मेडिकल में अगर आप फिट आते हैं, अगर इन दोनों चीज़ में आप फिट आ जाते हैं अपने पोस्ट के अकॉर्डिंग आपका मेडिकल जो भी स्टैंडर्ड है उसमें आपको सूटेबल रहना चाहिए, देन आपका अपॉइंटमेंट लेटर जारी कर दिया जाएगा सक्सेसफुली। उसके बाद यहाँ पर आपका सक्सेसफुली आप ज्वाइन कर सकते हैं, वो आपका सारा लेटर वगैरह आपके एड्रेस पे भेज दिया जाएगा। अभी आपका Division Allotment होगा, उसी डिवीजन से आपका ज्वाइनिंग लेटर का प्रोसेस जो भी होगा वो किया जाएगा। अभी आपका जितने भी स्टूडेंट का यहाँ पर नाम आ चुका है वो आपका आगे रिकमेंड कर दिया गया है, जो भी प्रिंसिपल चीफ पर्सनल ऑफिसर हैं उनके तक आपका जितने भी नॉर्थ सेंट्रल रेलवे के प्रिंसिपल चीफ पर्सनल ऑफिसर, तो वहाँ पर आपका भेज दिया गया है। तो प्रयागराज, तो इनको इन्हें भेज प्रोसेस आपका वहीं से होगा। अगर आपको किसी प्रकार का क्वेरी करना है तो आप यहीं से करिएगा, या फिर आपका डिवीजन जब अलॉट हो जाएगा तो आपका क्वेरी जो भी कुछ आप अपने डिवीजन से वहाँ से क्वेरी करिएगा। तो आगे जो भी अपडेट आता है आपको the exam times को ऑफिशियल Youtube Channel के माध्यम से अपडेट समय समय पर कर दिया जाता है। और दोस्तों यहाँ पर मैं बोलना चाहता हूँ कि जिन कैंडिडेट का पहले पैनल आ चुका है और उनका एक महीना से ज़्यादा का समय हो गया है, वो अपने जोन में कॉल करके एक बार पता कर लीजिएगा कि उनका डिवीजन कब अलॉट होगा या फिर आगे का क्या प्रोसेस है, डायरेक्ट ज्वाइनिंग भेजा जाएगा या फिर पहले Division Allotment, वो आप पता कर लीजिएगा। जिनका भी 20-25 दिन से ज़्यादा हो गया है वो एक बार ज़रूर अपने अपने जोन में ज़रूर पता कर लीजिएगा। तो दोस्तों आगे जो भी अपडेट आता है उसको ऑफिशियल Youtube Channel के माध्यम से दिया जाएगा। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपके जैसे ही कोई भी।
सबसे पहले अब देखने के लिए मिल जाएगा। एवं आप द एग्ज़ाम टाइम्स के Telegram चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आपको लिंक दे दिया गया है, कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया गया, आप डायरेक्टली जाकर वहाँ पर जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ।